कि नमस्ते कि नमस्ते मेरे प्यारे देश्वासियों कि कोरोना वैस्विक महामारी के खिलाफ भारत की लड़ाई कि बहुत मजबूति के साथ आगे बढ़ रही है कोरोना के खिलाफ लड़ाई अब आगे कैसे बढ़े हम विजई कैसे हो हमारे हाँ नुकसान कम से कम कैसे हो लोगों की दिक्कते कम कैसे करे इन बातों को लेकर राज्जों के साथ निरंतर चर्चाएं की है और इन सभी चर्चाओं मेंसे एक बाद उभर करके आती है हर किसे का यही सुझावाता है नागरीकों की तरफ से भी यही सुझावाता है कि लॉकडाउन को बढ़ाया जाए कई राज्यतों पहले से ही लॉकडाउन को बढ़ाने का फैसला कर चुके हैं साथियों सारे सुझावों को ध्यान में रखते हुए यह तै किया गया है कि भारत में लॉकडाउन को अब तीन मैं तक और बढ़ाना पड़ेगा याने तीन मैं तक हम सभी को हर देश्वासी को लॉकडाउन में ही रहना हुगा इस दोरान हमें अनुशाशन का उसी तरह पालन करना है जैसे हम करते आ रहे हैं मेरी सभी देश्वासियों से ये प्रार्थना है कि अब कोरोना को हमें किसी भी किमत पर नए एक शेत्रों में फैलने नहीं देना है स्थानिय स्थर पर अब एक भी मरीज बढ़ता है तो ये हमारे लिए चिन्ता का विशे होना चाहिए कहीं पर भी कोरोना से एक भी मरीज की दुखत मृत्य होती है तो हमारी चिन्ता और बढ़नी चाहिए और इसलिए हमें होर्ट स्पोर्ट को इंगित करके पहले से भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा सतकता बरतनी ही होगी जिन स्थानों के होर्ट स्पोर्ट में बदलने की आशंका है उस पर भी हमें कड़ी नजर रखनी होगी कठोर कदम उठाने होगे नए होर्ट स्पोर्ट का बनना हमारे परिश्रम और हमारी तपस्या को और चुनोती देगा नए संकट पैदा करेगा इसलिए अगले एक सप्ता में कोरोना के खिलाप लड़ाई में कठोरता और ज्यादा बढ़ाई जाएगी बीस एप्रिल तक हर कस्बे हर थाने हर जिले हर राज को बड़ी बारी किसे परखा जाएगा वहां लॉकडाउन का कितना पालन हो रहा है उस खेत्र ने करोना से खुद को कितना बचाया है इसका मुल्यांकर लगातार किया जाएगा जो खेत्र इस अगनी परिक्षा में सफल होंगे जो अपने हाँ होट स्पोर्ट नहीं बढ़ने देंगे और जिनके होट स्पोर्ट में बदलने की आशंका भी कम होगी वहाँ पर बीस अप्रिल से कुछ जरूरी गतिविद्यों की अनुमती छुटचाट दी जा सकती है लेकिन याद रखे ये अनुमती सवशर्ट होगी बहार निकलने के नियम बहुत सक्त होंगे लॉकडाउन के नियम अगर तूरते हैं और कोरोना का पैर हमारे इलागे में पढ़ता है तो सारी अनुमती तुरंत वापिस ले ली जाएगी और इसलिए न खुद कोई लापरवाही करनी है और नहीं किसी और को लापरवाही करने देना है मेरे देश्वासियों कल इस बारे में सरकार की तरफ से एक विस्तृत गाइडलाइन जारी की जाएगी साथ्यों बीस अप्रिल से चीनित खेत्रों में इस सिमीत छूट का प्रावधान हमारे गरीब भाई बहनों की आजिविका को धान में रखते हुए किया गया है जो रोज कमाते हैं रोज की कमाई से अपनी जरूरते पूरी करते हैं वही मेरा एक ब्रहत परिवार है मेरी सरवच्च प्राथिक्ताओं में एक इनके जीवन में आई मुश्किल को कम करना है प्रदान मंत्री गरीब पल्यान योजना के माध्यम से सरकार ने उनकी मदद करने का हर संभव प्रयास किया है अम नई गैडलाइन्स बनाते समय भी उनके हितों का पूरा ध्यान रखा गया है इस समय रभी फसल की कटाई का काम भी जारी है केंदर सरकार और राज सरकारे मिलकर प्रयास कर रही है कि किसानों को कम से कम दिक्कत हो साथियों देश में दवा से लेकर के राशन तक परियाप्त भंडार है कि सप्लाई चेन की बाधाएं लगातार दूर की जा रही है हेल्थ इंफरस्टेक्टर के मोर्चे पर भी हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं जहां जाए यह कहता है कि कोरोना के दस हजार मरीज होने पर पंद्रा सो सोला सो बेट्स की जरूरत होती है भारत में आज हम एक लाग से अधिक बेट्स की ववस्ता कर चुके हैं इतना ही नहीं छेसो से भी अधिक ऐसे अस्पताल हैं जो सिर्फ कोवीड के इलाज के लिए काम कर रहे हैं इन सुविधाओं को और तेजी से बढ़ाया जा रहा है साथियों आज भारत के पास भले सिमित समसादन हो लेकिन मेरा भारत के युवा वैज्ञानिकों से विशेश आगर है कि विश्व कल्याण के लिए मानव कल्याण के लिए मेरे नवजवान साथियों आप आगे आए कोरोना की वैक्सिन बनाने का मेरे देश के नवजवान मेरे देश के वैज्ञानिक बेड़ा उठाएं साथियों हम धैर्य बना कर रखेंगे नियमों का पालन करेंगे तो कोरोना जैसी महामारी को भी परास्त करके ही रहेंगे इसी विश्वास के साथ मेरी बात समाप्त करने से पहले मैं आपका साथ बांग रहा हूँ साथ बातों में आपका साथ पहली बात अपने घर के बुजुर्गों का विशेश ध्यान रखे विशेश कर ऐसे व्यक्ति जीने पूरानी बिमारी हो उनकी हमें एक्स्ट्रा कैर करनी है उन्हें कोरोना से बहुत बचा कर रखना है दूसरी बात लॉकडाउन और सोशल डिस्टंसिंग की लक्षम देखा का पूरी तरह पालन करें घर में बने फेस कवर या मास्क का और वह भी घर में बने हुए उनका अनिवारिय रुपसे उपयोग करें तीसरी बात अपनी इम्मिनिटी बढ़ाने के लिए आयुष मंत्राले द्वारा जो निर्देश दिये गए हैं उसका घरम पालन करें गर्म पानी हैं काड़ा है इनका निरंतर सेवन करें चौथी बात कोरोना संक्रमन का फैलाव रोकने में मदद करने के लिए आरग्य सेतू मोबाइल एप जरूर डाउनलोड करें दूसरों को भी इस एप को डाउनलोड करने के लिए प्रेरित करें पांचवी बात जितना हो सके उतने गरीब परिवार की देखरे करें उनके भोजन की आवशकता पूरी करें चठी बात आप अपने व्यवसाय अपने उद्योग में अपने साथ काम करें लोगों के प्रती संबेदना रखें किसी को नोकरी से न निकालें सात्वी बात देश के कोरोना युद्धाओं हमारे डॉक्टर नर्सेस सभाई करमी पुलीस करमी ऐसे सभी लोगों का हम सम्मान करें आदर पुर्वक उनका गवरव करें साथियों इन साथ बातों में आपका साथ यह सब्तपदी विजय प्राप्त करने का मार्ग है विजय होने का हमारे लिए निष्ठा पुर्वक करने वाला यह काम है पूरी निष्ठा के साथ तीन मई तक लोगडाउन के नियमों का पालन करें जहां है वहां रहें सुरक्षित रहें वयम राष्ट्रे जागरयाम हम सभी राष्ट्र को जीवनत और जागरुद बनाए रखेंगे इसी कामना के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ आपको आपके परिवार को उत्तम स्वास की मंगल कामनाए करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद है वहां रहें सुरक्षित रहें वयम राष्ट्रे जागरयाम हम सभी राष्ट्र को जीवनत और जागरुद बनाए रखेंगे कि इसी कामना के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ आपको आपके दौन सवाप्त करता हूँ